Hi everyone, welcome to new video, new vlog, new day. So मैंने एक वीडियो बनाया, उसमें आपको मैंने एक एग्जांपल के साथ ये बताया है कि आपको अगर एम्प्लॉयर को, अगर आप किसी भी कंट्री में हो अभी इस पूरे वर्ल्ड में, और वहाँ से अगर आपको Germany में Ausbildung के लिए किसी एम्प्लॉयर को मेल भेजना है तो वो आप कैसे भेजोगे, उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए और आपके कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको उस मेल में एंड मेल के एंड में अटैच करने और क्या-क्या कंटेंट उसमें होना चाहिए, आपका नाम या क्या-क्या चीज़ें होती है। मैंने एक पूरा मेल लिख लिया है, उसका जो स्ट्रक्चर है वो मैंने, मैंने जैसे करा था वैसे ही है। तो I hope कि आपको वो इन्फॉर्मेटिव लगेगा। तो शॉर्ट वीडियो होगा, इतना कुछ नहीं है इसमें, लेकिन बस वो मेल कैसे लिखना है यही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये है मेल। तो मैंने उसमें लिखा है कि अप्लाइंग फॉर Ausbildung 2025, मतलब जैसे कि आप इसी साल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उनके लिए, अगर आप अगले साल अप्लाई करोगे तो फिर आप उसमें चेंज कर दोगे, है ना। मैंने बस एक एग्जाम्पल के लिए लिखा है, लेकिन यही वर्क करता है अभी तक जो मैंने देखा है उसमें। तो सब्जेक्ट आपने लिख लिया कि अप्लाइंग फॉर Ausbildung, ताकि एम्प्लॉयर को पता चले कि आप इस साल अप्लाई कर रहे हो या नेक्स्ट ईयर के लिए। फिर स्टार्टिंग में आप हेलो गुटन टाग ग्रीट कर सकते हो, और ये सेम मेल आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो जैसे मैंने लिखा है, या फिर जर्मन में भी लिख सकते हो। अगर जर्मन में लिखते हो तो आपकी जो पॉसिबिलिटीज़ है वो बढ़ जाती है, है ना। तो ग्रीटिंग किया, फिर उसके बाद आता है आपका नेम, आपको पूरा नाम लिखना है कि I am, ऐसे आपका पूरा नाम आएगा। उसके बाद आप, आपको लिखना है कि I want to do Ausbildung in your hotel. यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया है होटल में एज अ कुक का। अगर आप कंपनी में या फिर नर्सिंग में किसी में भी Ausbildung करें तो उस हिसाब से वो चेंजेस आप कर सकते हो। और इसमें बहुत सारी जैसे कि स्पेलिंग मिस्टेक्स या फिर वो उनको इग्नोर करो आप, बस जो इम्पोर्टेंट कंटेंट क्या होना चाहिए उस पर ही फोकस करो, क्योंकि ये मैंने अभी बस एग्जाम्पल के लिए लिखा है। तो जो कैपिटल है वो ये अच्छे से आप लिख सकते हो फिर बाद में। उसके बाद उनको बताना है कि ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको Ausbildung कौन से फील्ड में करनी है और किस चीज़ के लिए करनी है। जैसे कि I want to do Ausbildung in in your hotel as a cook, I am from India and I have done my German language till B one, ताकि उनको पता चले कि आपको जर्मन आती है और कौन से लेवल तक आपने करी है करके। ये हो गया। सो, मैं आपको बता भी रहा हूँ कि हर एक सेंटेंस के बाद क्या क्लियर होता है एम्प्लॉयर के माइंड में कि क्या क्या चीज़ें है ना। सो, एक बार एम्प्लॉयर को पता, आपका नाम पता चल गया, आपको इस साल Ausbildung करनी है, किस फील्ड में करनी है और आपको जर्मन आती है या नहीं आती है, ये सब चीज़ें एम्प्लॉयर को क्लियर होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो आपको समझ पाए। I am 24 years old, I can speak good German and want to improve in future. इस सेंटेंस से ये पता चलता है उसको कि आपकी जो जर्मन लैंग्वेज है वो मदर टंग नहीं है और आप इन फ्यूचर मतलब आप अच्छे से बोल पाते हो और इन फ्यूचर आपको इम्प्रूव भी करना, आप इम्प्रूव करना चाहते हो। और आपकी एज, So it will be a really helpful for me if you give me a chance to Ausbildung in to do Ausbildung in your hotel. So I am waiting for your positive reply. I have attached my all the documents and ready to submit other documents if needed. मतलब मैंने सारे मेरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अटैच कर दिया है। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है बहुत मतलब अदर डॉक्यूमेंट्स की तो वो भी मैं आपको सबमिट कर सकता हूँ। तो इस छोटे से पैराग्राफ में सारी बहुत सारी चीज़ें एम्प्लॉयर को क्लियर हो जाती है, मतलब 95% उसको क्लियर हो जाता है कि आपको एग्जैक्टली आप क्या कहना चाहते हो। उसके बाद अगर आप सोचोगे कि आप खुद एक किसी मतलब स्टूडेंट को हायर कर रहे हो ना, तो आपको यही चाहिए, सब चीज़ें जाननी होती है। उसके बाद पता चल जाता है कि आपको मतलब क्या चाहिए एग्जैक्टली। तो उसके बाद मैंने डॉक्यूमेंट्स में ये लिखा है कि आपका सीवी, यो यूरोपा करके एक सीवी आता है, वो मतलब उस फॉर्मेट में, उसमें आपको बनाना है, आपका फ़ोटो उसमें होना चाहिए। उसके बाद मोटिवेशन लेटर, उसके बारे में मैं और एक वीडियो बना बनाऊंगा, कैसे लिखते हैं, ऐसे डेमो बनाऊंगा, फिर उसमें आपको पता चल जाएगा वो। और मैंने और एक मतलब पहले बहुत पहले एक वीडियो भी बनाया था, वो भी आप देख सकते हो। उसके बाद आपका पासपोर्ट, उसके बाद जर्मन लैंग्वेज का सर्टिफिकेट, अगर आप होटल में कर रहे हो तो आपका बी वन का, या फिर किसी और फील्ड में कर रहे हो और उसमें डिमांड करते हैं कि आपको बी टू का सर्टिफिकेट चाहिए तो आपको बी टू का सर्टिफिकेट देना होगा। उसके बाद आपको चाहिए आपका ट्वेल्थ का मार्कशीट, और आपका अगर आपके पास स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है वो भी आप सबमिट कर सकते हो, लेकिन पहले आप मेल के लिए ट्वेल्थ का मार्कशीट सबमिट कर सकते हो। सो, ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको उस मेल के एंड में अटैच करनी है और वो मेल भेज देना है। तो, तो यही था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा, पसंद आए मतलब आएगा, इन्फॉर्मेटिव लगेगा, तो please like it, please subscribe my channel. और मोटिवेशन लेटर के बारे में मैं और एक वीडियो बनाऊंगा, तो वो कैसे लिखना है, उसमें दो टाइप होते हैं, वो कैसे होते हैं और कौन से होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। So stay tuned and thank you so much.